कि प्रभू आप कौन हैं अब देखिए भक्त और भगवान के बीच की बातें बड़ी मनोहर होती है मौहन और मौहन मस्तों के दल का मिलता कुछ राज नहीं भीतर ही बातें होती हैं बाहर आती आवाज नहीं और कहने लगे हनमान जी कि प्रभू आप कौन हैं भगवान बोले हम आपको कौन लगते हैं हनमान जी बोले हमें तो आप ऐसे लगते हैं कि जग कारण तारण भव भंजन धर निभार की तुम अख्ल भुवन पति लेन मन ज अवतार हे प्रभूप मुझे तुम ऐसा लगता है कि आप जग कारण हैं जगत के कारण हैं जग कारण तारण भव भववंधन से मुक्त कराने वाले हैं भंजन धरनी भार और धरित्री की रक्षा करने आए हैं आप अख्ल ब्रह्मान के स्वामी हों के तुम अख्ल भुवन पति और आपने मनुष रूप में अवतार लिया है ऐसा मुझे प्रतित होता है अच्छा देखिए हनुमान जी ने ऐसी बात कहें तो एक एक वाग के जो हनुमान जी ने कहे थे भगवाद ने उसका खंडन कर दिया अपने आपको राम जी ने छिपा लिया और कहते हैं कि हनुमान जी आप कह रहे हैं कि मैं जग कारण हूँ मैं जगत का कारण नहीं हूँ जगत मेरा कारण हूँ मैं जगत के कारण वन में आया हूँ तो किस की कारण आए कहा कोश लेश दशरत के जाए हम पे तु वचन मानी वन आए हम पिता के वचन से वन में आये हैं तो आप भाववंदन से मुक्त कराने वाले भगवान बोले कि हनुमान जी आप कह रहे हैं कि हम भाववंदन से मुक्त कराने वाले अरे हनुमान जी हम क्या भाववंदन से किसी को मुक्त कराएंगे हम तो स्वयम बधे हैं हम पितु वचन मानी वन आए हम पिता के वचनों से बधे हैं अच्छा तो आप धरित्री की रक्षा करने आए हैं भगवान बोले हनुमान जी क्या बात करते हो हम धरती की रक्षा क्या करेंगे धरती की पुत्री जानकी जी हमारे साथ थी हम उनकी रक्षा नहीं कर सकें तो हम धरती की रक्षा क्या करेंगे सारे वाक्य भगवान ने खंडल कि और देखिये भगवान कहते हैं कि हनुमान जी आपने ये इतना सुन्दर प्राम्हन का वेश बनाया है बिल्कुल प्राम्हन लग रहे हो पर एक वात है कि कोई भी बता देगा कि आप ब्राम्हन नहीं हो क्यों? भगवान ने कहा बने तो हो ब्राम्हन पर आई तो मात नाई पूंचत अस भाया हो आपने सिर जुका लिया अपना अरे वो ब्राम्हन के सा जिसका छत्रिय के आंगी सिर जुक जाए वो ब्राम्हन के सा जिसका छत्रिय के आंगी सिर जुक जाए ब्राम्हन का तो हाथ उतना चाहिए आशिरवात देने के लिए पर आपने तो सिर जुका लिया इसलिए समझ गए कि आप प्राम्हन नहीं हो हनुमान जी ने अच्छ देखिये भगवान ने ऐसे कहा तो हनुमान जी भी तो भब्त है बोले अच्छा प्रभू आप कहते हो कि मैं प्राम्हन नहीं हूँ तो ठीके प्रभू मैं भी कह देता हूँ कि आप छट्री नहीं हो भगवान बोले तुमने कैसे जाना कि मैं छट्री नहीं हूँ हनुमान जी बोले आपने कैसे जाना कि मैं ब्राम्हन नहीं हूँ तो भगवान बोले कि वो ब्राम्हन कैसा जिसका छत्री के आंगे सिर जुक जाए तो हनुमान जी बोले प्रभू इसलिए मैं भी सोच रहा हूं कि वो छत्री कैसा जिसका सिर ब्राम्हन के आंगे ना जुके वो छत्री कैसा तो प्रभु आप भी छत्रिय हो नहीं, बने हुए हो अच्छा तो